वो पाकिस्तान का लेजिटिमेट प्रेसिडेंट है। छह तो उन पर लगती है जो 16 करोड़ को छोड़कर भाग जाएं।
जो ये कुछ हो रहा है ये भी एक पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश है।
वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। This system has come to stay and it will not be destabilized.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, POLICY MATTERS में खुशामदीद। नाज़रीन, आज बात होगी मेमो के हवाले से जो पिटिशन दी थी नवाज शरीफ साहब ने सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट ने जो उसके बाद ऑर्डर दिया, ऑर्डर कल रिटन फॉर्म में हमारे सामने आया। दो उसमें लगा हमें कि गलतियां, फैक्चुअल एरर्स हैं। एक तो उसमें ऑर्डर में ये कहा गया कि हुसैन हक्कानी साहब ने हाथ से मेमो लिख करके कि उनका लिखा हुआ मेमो था जो पहुंचाया गया माइक मलन को, और दूसरा उन्होंने ये कहा कि जो मंसूर एजाज हैं उन्होंने ये कहा कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने इस मेमो की क्लियरेंस दी थी। अगर आपको याद हो तो नवंबर 21 या 22 को मंसूर एजाज ने ऑन the record ये कह दिया था कि उनका ख्याल है कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने अप्रूवल नहीं दिया। और नाज़रीन, दूसरी इंटरेस्टिंग बात यह है कि आज ही मंसूर एजाज के नाम से एक डेली बीस्ट, एक जरीदा, उसमें उनका आर्टिकल आया है जो 5 तारीख को न्यूज़ वीक में भी शाया होगा। उस आर्टिकल में उन्होंने फिर से अपनी कहानी बदली है और उन्होंने कहा है कि उनको यकीन है कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी इस मेमो के हवाले से ही वाज ऑन बोर्ड। तो नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के हवाले से एक तो ये सवाल है, दूसरी जो अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने जिस शख्स की नामजदगी की थी इंक्वायरी कमीशन को हेड करने के लिए, यानी कि तारिक खोसा साहब, तारिक खोसा साहब ने अपने आप को कंट्रोवर्सी से दूर रखने के लिए उन्होंने बड़े अदब से ये कह दिया है कि वो इस इंक्वायरी कमीशन को हेड नहीं कर सकेंगे। अब आगे जाके इस इंक्वायरी कमीशन का क्या होगा? पीपल्स पार्टी ने तो पोजीशन ली है कि ये नाजायज है इंक्वायरी कमीशन। दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं कि इंक्वायरी कमीशन सुप्रीम कोर्ट के तहत जो बनी है वो लाजमी है कि वो आगे बढ़े, क्योंकि पार्लियामेंट तो कुछ नहीं कर पाती। तो ये बहुत से सवाल हैं। और फिर ये भी बड़ा सवाल है कि ये जो इंक्वायरी कमीशन है, सुप्रीम कोर्ट है, ये तमाम मूवमेंट है, इसका पाकिस्तान की सियासत पर क्या असर होगा? नाज़रीन, इसी पर आज बात करेंगे।
स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं Sheikh Rasheed Ahmad साहब, प्रेसिडेंट हैं अवामी मुस्लिम लीग के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जस्टिस तारिक महमूद साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। Ayaz Ameer साहब मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है, लेकिन हमारे पास आते हैं एज एन एनालिस्ट, कॉलमनिस्ट। और कराची में नाजरीन हमें ज्वाइन किया है Fauzia Wahab साहिबा ने, member national assembly, Pakistan peoples party. अस्सलाम वालेकुम, welcome to the programme everybody. अस्सलाम वालेकुम फौजिया, आपसे शुरू करते हैं। फौजिया साहिबा, ये बताइएगा कि ये कहा जा रहा है बार बार कि हुकूमत पाकिस्तान सही वक्त पर इकदाम उठाती, यानी कि इंक्वायरी कमीशन वो बनाती तो बात सुप्रीम कोर्ट तक जाती ही ना। पार्लियामेंट्री कमेटी है और national security, in any case उसके जो परव्यू है ये बाहर थी inquiry. What would you say to that?
पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगी कि आपने अपने आगाज़ में जो इंट्रोडक्शन दिया है उसमें आपने इंतहाई ऑब्जेक्टिविटी से काम लिया है और जो एक एंकर का फ़र्ज़ होना चाहिए कि तमाम पहलुओं को सामने रखकर फिर बात करनी चाहिए। पहले तो मैं आपका इस तरह शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। दूसरी बात यह है, कि आपने ये फर्म
इतनी तारीफ करेंगी तो मैं घबरा जाऊंगी, प्लीज।
नहीं नहीं, जो चीज़ काबिल तारीफ़ है उसकी होनी चाहिए। हमारे मुल्क में इतना सिनिसिज्म आ गया है, हम ना किसी की तारीफ़ करना चाहते हैं, ना हम कोई अच्छी बात बताना चाहते हैं, ना अपना कोई अच्छी अच्छा पहलू उसको उजागर करना चाहते हैं। एक हमारी कौमी साइकिक बन गई है कि हर वक्त हम नेगेटिविज़म को उछालते रहते हैं, उसका तज़किरा करते हैं और इस तरीके से हम अपनी पूरी कौम को डीमोरलाइज करने में लग जाते हैं। अब देखिए, ये एक किस्सा है जो कि ओरिजिनेट हुआ है 10 अक्टूबर को और वो फाइनेंशियल टाइम्स के एक आर्टिकल से शुरू हुआ है। हमारी इसमें कोताही ये हो सकती है कि ये कि हमने बर वक्त, जैसे कि आपने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, हमने बर वक्त इसका रिबटल नहीं दिया। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि ये समझा गया कि ये आदमी जो है ये एक इंतहाई शेडी किस्म का कैरेक्टर है। अभी आपने अपनी जो सारी तफसील बताई थी उसमें ये एक पहलू सामने उसका आ रहा है और इसकी लिखी हुई बात पर या इसके इल्ज़ामात पर जवाब देना मुनासिब नहीं है। लेकिन फिर आपने देखा है कि हमारे यहाँ मीडिया ग्रुप्स में एक मीडिया ग्रुप है जिसने इसको इतना उछाला है, इतना उछा उछाला है कि मालूम हुआ कि जो कुछ उसने लिखा है वो सही है और जो दूसरा आर्ग्यूमेंट दे रहा है वो गलत है। सूरत हाल इस तरह बन गई। अब आप उस आर्टिकल का ज़रा जायज़ा लीजिए, उसमें मुश्किल से दो सेंटेंसेस हैं जिसमें सदर साहब को इन्वॉल्व किया गया है एक इंतहाई हिमाकत की सजेशन पे, एक हिमाकत का आइडिया है वो, और फिर उसके बाद उन्होंने जो अपना तनकीद का निशाना बनाया है वो पाकिस्तान की प्रीमियर सिक्योरिटी एजेंसी है।
देखिए फौजिया साहब जरा अगर आप इजाजत दें, देखिए ये ये जो तफसीलात हैं इस पर गुफ्तगू हो चुकी है बहुत मर्तबा।
और तरह तरह की उसमें तजावीज़ दी गई हैं। जी,
आपसे मैं ये पूछना चाहूंगी कि आप, अच्छा तो आप इससे इत्तेफाक करती हैं कि आप लोगों ने बर वक्त वो एक्शन नहीं लिया जिसके नतीजे में चीज सुप्रीम कोर्ट चली गई?
ये हमसे कोताही हुई है।
अच्छा, तो अयाज इतनी बड़ी एक कोताही तो हुई है तो
नहीं, सुप्रीम कोर्ट नहीं हुई है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मैंने कही, मैंने ये कहा है कि हमने रिस्पांस देने में बहुत देर में हमने दी, ये हमसे गलती हुई और उसकी बुनियादी वजह ये थी कि हम मंसूर एजाज को अहमियत नहीं देना चाह रहे।
नहीं, आपने नहीं कही, वो तो मैंने कहा देर के। अच्छा, आप समझ गए जी आपकी जी, you made your position clear. Ayaz, अगर ये हुकूमत की गलती थी और आप भी पार्लियामेंट में हैं, आपको भी पता, आपकी पार्टी ने सबसे ज्यादा प्रेशर डाला कि जी इस पे कुछ करें, तो सुप्रीम कोर्ट अगर चले गए तो कौन सा इतना बड़ा गुनाह किया है?
देखिए नसीम, इसमें जो डिटेल्स हैं, हालांकि आप कह चुके हैं, हम डिस्कस कर चुके हैं, ये इतना सिंपल नहीं।
जी।
इसमें हक्कानी साहब और मंसूर एजाज आपस में राब्ते कम्युनिकेशन में थे, उसका इनकार हुसैन हक्कानी साहब भी दाएं बाएं कर रहे हैं, सेंट्रल नहीं कर रहे। लेकिन हमें इससे हटके कि कौन शेडी कैरेक्टर है, कौन पारसा है, उससे हटके हमें देखना चाहिए कि हम कैसे दीवानी कौम है। एक आदमी जो कि पाकिस्तान आर्मी को हदफ तनकीद बनाता है, जो दर पे लगा हुआ है मई दो के इंसिडेंट के बाद कि इन्होंने इशारे किनारे से कहता है कि इन्होंने उसामा बिन लादेन को छुपाया हुआ था, डायरेक्टली अपने इंटरव्यूज में कहा, और इस फौज का ये करना चाहिए क्योंकि ये क्योंकि वो अमेरिकन सिटीजन है कि अमेरिका को ये खतरा है।
इशारे नहीं, बड़ी डायरेक्टली उसने कहा, बड़ी डायरेक्टली जी हाँ, वो तो थ्रू आउट आईएसआई फौज के खिलाफ
आज ये हमारे फौज का खैरख्वाह बन गया है। और हमारी फौज को आप देखें, जिस इदारे पे वो हदफ वो कर रहा है, अटैक कर रहा है, उसी के चीफ जाके उनसे चार घंटे की मुलाकात कर रहे हैं। आज वही मोतबर गवाह जो है लिया जा रहा है और उसने पूरी कौम को ऐसे बुखार में मुब्तला कर रखा है। आज जो है उनका मजमून जिसका हवाला आपने दिया था, उसमें वो कह रहे हैं कि जी इनको मैं ये नहीं कहता मेरे पास सबूत है, पर मेरा तज्जिया कहता है कि जरदारी को और हक्कानी को मई दो की अटैक का पहले इल्म था।
जी कि प्रेसिडेंट साहब
पहले वो फौज को तनकीद कर रहे हैं कि उसामा को छुपाया हुआ है, फिर आज वो कह रहे हैं कि इन्होंने इनको पहले पता था। ये कौन सा मखमसा है, इससे हम निकलते क्यों नहीं? मेमो से हुआ क्या है, मेमो से हमारे पे कौन सा हमला हो गया है? इसमें फुर्ती और तेजी जरूरत से ज्यादा हक्कानी ने दिखाई है, वो इनकार नहीं कर सकते, पीपल्स पार्टी जो मर्जी दिफा करे, पर एक आदमी की तेजी चलाकी जो सारी उम्र वो करते आए हैं, उससे हमने पूरे इदारों को, पूरे मुल्क को एक क्राइसिस हमने खामखा पैदा कर दिया।
जी। अच्छा, ये देखिए अयाज की जो पोजीशन है, शेख साहब आप का इस पर क्या जवाब होगा, फिर मैं आऊंगी जस्टिस साहब के पास लीगल एस्पेक्ट पर आने को, क्योंकि एक वो स्कूल ऑफ थॉट है जिसको आप रिप्रेजेंट करते हैं, आपका ख्याल है कि जी ये तो बड़ा ज़रूरी है और ये लाजमी है कि ये हो, और आपका ख्याल है कि ज़्यादती हुई है।
देखें, एजाज मंसूर और हसान हुसैन हक्कानी एक ही सिक्के के दो रुख हैं। ये नहले पे दहले हैं, दोनों मीडिया हाउसेस चलाते हैं, दोनों इन्फ्लुएंस एजेंट हैं किसी ना किसी जगह पर किसी ना किसी के। ये मीमो एक हकीकत है और ये शुरू हुआ है दो मई से। असल इसकी मदर ऑफ the point जो है, जो इसका मदर ऑफ the problem जहां से रेज हुआ है, ये हुआ है दो मई से। और जहां तक इसका मैं कल दुनिया में आठ बजे आपके चैनल पे असल बात खोलूंगा, चाहे इसके नतीजे क्या निकलें। देखें, ये मसला पाकिस्तान का मसला इन ए वे है कि हुसैन हक्कानी जब जिस जिस वक्त इस अमेरिका वाशिंगटन पोस्ट की चर्चिल पोस्ट पे बैठे, that was a design. ये ब्रिटेन और यूएई, अमेरिका का दुरानी का वहां से निकालना और इसको बैठाना, और वाजिद शम्स का लंदन में आना, और एक और साहब का
दुरानी साहब तो इधर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बन के आए थे, तो
जी मैं देखें ना, ये सारी चीजें जो है ना, किसी को देखें, बात चीजें ऐसी थी जो मज़ाकरात जब हो रहे थे उसमें तय हो पा रही थी। And there was a time that Hussain Haqqani was a blue eyed of General Musharraf. जितनी खतो किताबत हुसैन हक्कानी ने सदर मुशर्रफ के साथ की है, मेरा नहीं ख्याल किसी आदमी ने चिट्ठी लिखने का, वो पंजाबी में कहते हैं ना चिट्ठी सजना दे नाम,
तो क्लियरेंस भी तो जनरल मुशर्रफ ने ही दी है ना, फाइनली अपॉइंटमेंट की भी मिले तो जो उन्हीं को जाके थे।
किसी देखें जिसने नहीं, this was the, देखें प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी साहब जिसके बारे में अभी ये सब कह रहे हैं कि वो नहीं, मैंने खुद किसी चैनल पे सुना है कि तारिक अजीम ने उनको फोन किया है, उनको लाइन पे कहा है मंसूर एजाज को, who is the boss, this saying I am live on Tariq Azeem senator ने,
Tariq Azeem,
लेकिन प्रोग्राम में।
ठीक है जी, उसने तारिक अजीम ने पहले दिनों में उससे पूछा है कि मंसूर एजाज आप मुतअद्दिद मर्तबा कह रहे हैं boss, who is the boss? उसने जी राइट, देखें ये वो उससे पहले देखें, आप देखें, मैं मेरी गुजारिश सुने, हम यहां ना मंसूर एजाज का केस लड़ने आए, ना हम हुसैन हक्कानी का केस लड़ने आए।
उसने कहा कि प्रेसिडेंट जरदारी नहीं, और फिर बाद में चार दिन बाद वो मुड़ गया ना।
ये बात बढ़ते बढ़ते इस जगह पर इसलिए पहुंच गई है कि पहले इसको दबाने की कोशिश की गई। अगर इसको पहले ही एक, इसको देख लिया जाता, अगर दाल में काला ना होता, अगर दाल में काला ना होता तो ये बात इस इंतहा तक ना पहुंचती कि आर्मी को ये फैसला करवाना पड़ा। आर्मी के पास फुल शवाहिद थे विद फुल एविडेंस। और जब पाशा साहब वहां बातचीत कर रहे थे, ये मैं कल पे छोड़ता हूं दुनिया पे आठ बजे के लिए, वो ऑनलाइन था, वो ऑनलाइन था और ये सारा वो कौन सा यहां का रिप्रेजेंटेटिव है कि वो Chief of the army staff और जॉइंट चीफ ब्रिटिश के साथ मुजाकरात कर रहा था, आर्मी के साथ। किसी अगर एबीसी से मिलता, किसी एनबीसी से मिलता, देखिए जो मेरा साइज है एज ए मिनिस्टर या as a level as a let me
नहीं, वो सुना नहीं कि वो कहते लेक्चर दे रहे थे कई जगह जॉइंटली।
देखें मेरी गुजारिश सुने, that was, देखें अब लेक्चर तो इस मुल्क में एनजीओ और लेक्चर ये भी बिग क्वेश्चन मार्क है।
नहीं जी, हम भी जाके लेक्चर देते हैं, आज भी देते हैं सर।
देखें इस दो मई के, मान लिया आप भी देते होंगे, दो मई के वाकया में जो एनजीओ पकड़े गए हैं, जो डॉक्टर पकड़े गए हैं, राइट, और जो सीरियस किस्म की ऑर्गेनाइजेशन एनजीओ की पकड़ी गई हैं और उनके जो हेड्स हैं, अपर हेड, वो किन्होंने इनको बुलवाया, किस तरह छुट्टी वाले दिन उनके वीजे जारी हुए, everything is going to be invest.
तो अच्छा, ज, जैसा वो वीजे पे भी हुसैन हक्कानी साहब की एक अपनी पोजीशन है, वो कह रहे हैं उन्होंने कोई नाजायज, वो कह रहे हैं मैंने नाजायज नहीं दिए।
उसने कहा दस फीसद मैंने दस, देखिए वो दस फीसद ही सबसे अहम होते हैं।
नहीं, वो तो फिर ये मेरा ख्याल है कहने की बात है।
देखिए मुझे नहीं पता था कि आप डिफेंस कर, आप हाँ, हाँ।
जी नहीं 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 नहीं, डिफेंस की बात नहीं, मैं कह रही हूँ कि देखिए ना, ना अटैक करी हूँ ना डिफेंस।
देखें अच्छा फिर मैं एक लाइन की स्टेटमेंट देता हूं।
जी जी जी
अगर हुसैन हक्कानी बेगुनाह है तो ये सारा स्काई लैब फौज पे गिरेगा। Let me finish this.
जी जी
देखें अगर हुसैन हक्कानी की टारगेट किलिंग की गई है और आप लोगों के ख्याल में वो बेगुनाह है तो ये सारा मलबा फौज पे गिरेगा, फौज इसके लिए तैयार रहे।
कोई
और अगर ये गुनाहगार है तो ये सारा मलबा
देखिए सर, कोई सवाल ही नहीं पैदा होता कि कोई कहे कि बेगुनाह है या गुनाहगार है, इंक्वायरी जायज होनी चाहिए।
कौन करेगा ये? कौन करेगा ये inquiry?
Justice साहब, आपने आपने दोनों की गुफ्तगू सुनी है, हमारी जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं दोनों अपनी अपनी कहीं जबरदस्त एनालिस्ट हैं, आपकी क्या पोजीशन है?
Who will do this?
देखिए गुजारिश ये, इसमें कोई शक नहीं कि मामला ये अब बहुत अहम बन गया और है भी था, ठीक है ना। लेकिन बदकिस्मती ये है कि बात कुछ ये हुई कि देखिए एक इससे पहले मीमो से पहले एक ऑलरेडी सियासी मैदान काफ़ी गर्म हो चुका था। तो ये मामला जब सुप्रीम कोर्ट में आया ना, सुप्रीम कोर्ट से ये बात मुझे कहने दीजिए कि एक गलती तो बहरहाल हुई है, और गलती ये हुई है कि इसमें फेडरल गवर्नमेंट एक पार्टी थे। मियाँ साहब जो अदालत में गए ना, एक तो मियाँ साहब को खुद केस आर्गू नहीं करना चाहिए था, एक वकील को होना चाहिए था। देखिए इससे लोग बड़े बड़े मतलब निकालते हैं वन, लेकिन उसको हट के अगली बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगली बात यह है कि मियाँ साहब जो अदालत में गए थे ना, तो चार जो मियाँ साहब ने लगाया था ना पिटीशन में, वो है वेजिंग वॉर अगेंस्ट पाकिस्तान। ये सेक्शन 121 पीपीसी का ऑफेंस बनता है, जिसकी ऑफ कोर्स सजाए मौत भी है, इम्प्रिजन FOR लाइफ भी है। ये ये जो है वो जो है ना, ये ये आर्टिकल सिक्स वाला केस, ये मियाँ साहब की पिटीशन में आर्टिकल सिक्स का केस नहीं। लेकिन बात यह है कि मियाँ साहब टोटल जो रिलीफ मांग रहे थे कि आप इसमें कमीशन मुकर्रर कर दें, अदालत को कमीशन का इख्तियार है अगर उसने कॉग्निजेंस ले लिया, इसमें भी कोई बहस नहीं है जब पिटीशन मेंटेनेबल हो गई। लेकिन बात यह है कि इतने सीरियस इशू में होना यह चाहिए था कि फेडरल गवर्नमेंट जिसको फरीक इन्होंने खुद बनाया है उसको नोटिस दे के अगले दिन बुला लेते, उनकी बात सुन लेते, कमीशन के हवाले से सजेशन भी ले लेते कि बताइए जी किसको पॉसिबली किया जा सकता है, और उसके बाद एक आदमी अपॉइंट होता। तो फिर ये जो बुनियादी तौर पर एक पॉइंट को लेकर ये बाबर अवान ने जो पता नहीं क्या क्या दुनिया जहां की बातें कर दी, उसकी सारी स्पीच में कोई रेलेवेंसी नहीं है किसी बात की। एक बात की रेलेवेंसी कानूनी तौर पर है और वो ये है कि As a matter of fact इनकी पिटीशन एक्सेप्ट हो चुकी हुई है। ये कोई ऐसा एज सच इंटरम ऑर्डर नहीं है, क्योंकि इसी के लिए गए थे, ये काम हो गया। अब तो देखें ना, रिपोर्ट आएगी या एविडेंस जब कभी भी आएगी तो उसकी बुनियाद पर ट्रायल तो करना है जाके किसी अदालत ने, और प्रोसिक्यूट जो जिन लोगों ने करना है वो तो एग्जीक्यूटिव ने करना है। तो गुजारिश ये है, सुप्रीम नहीं नहीं सुप्रीम कोर्ट नहीं, सुप्रीम कोर्ट इंक्वायरी कर ले, करवाएगी ना, तो जो भी रिपोर्ट देखे ना, पहले तो देखे ना वो तारिक खोसा साहब का कथा छठा पता नहीं क्या, तो शरीफ आदमी थे और वो उन्होंने बहुत अच्छा किया।
नहीं तो सुप्रीम कोर्ट का क्या रोल है? इंक्वायरी तो करवाई गई सुप्रीम कोर्ट, उनके भाई सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने सही फैसला किया, सही फैसला।
नहीं देखे ना, उन्होंने बिल्कुल, बल्कि ये मैंने कल कह दिया था कि उनको नहीं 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 देखें जी, नहीं मैं नहीं जी नहीं अदालत
ये चीफ जस्टिस साहब ने फिर गलत फैसला किया था कि उनको पॉइंट करना।
उन्होंने कहा कि आस्क हिम।
आस्क हिम,
देखें देखें
नहीं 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 नहीं
आस्क हिम, हाँ
देखें, मैंने जो टीवी पे सुना है,
नहीं मैं
नहीं नहीं यहां लिखा है
मैं कोर्ट में नहीं था,
नहीं नहीं लिखा नहीं,
please ask him,
ask him if he is ready to hold this inquiry.
मेरा ये पॉइंट ही नहीं है, मेरा ये point ही नहीं है, मेरा नहीं नहीं बीबी मेरा ये नहीं बीबी मेरा ये पॉइंट ही नहीं है, खोसा साहब की बात की बात नहीं, बात ये है, पॉइंट ये है कि ये ये जो इस बात को एक्सेप्ट कर लेना कि हाँ इस मामले में कमीशन बनाने की ज़रूरत है और हम इसको एंटरटेन कर रहे हैं, इसमें हुकूमत को बुला के उनकी बात सुन के तो ये फैसला होता।
ये सही बात है, लेकिन वो किसी और का नाम देते हैं।
देखें ये फैसला, मैं आप भी एक बात कहता हूं, मैं नहीं मैं एक बात कहता हूं, देखिए बाज़ औक़ात फैसले हंड्रेड परसेंट दुरुस्त होते हैं, ये फैसला भी हंड्रेड परसेंट दुरुस्त होगा, लेकिन अगर किसी फरीक को सुने बगैर किया गया है तो वो जो कहा जाता है ना कि इंसाफ सिर्फ करना नहीं चाहिए, इंसाफ मतलब ये देखा जाना चाहिए कि वाकई इंसाफ हुआ है, यह फर्क पड़ गया और इतनी कंट्रोवर्सी बीच में आ गई है।
अच्छा ठीक है, सही बात। Ayaz, where do we go from here? ये देखें, ये कह रहे हैं कि जो कंट्रोवर्सी आ गई है इस ऑर्डर के हवाले से, और शेख साहब की अपनी पोजीशन आपने सुन ली, वो तो कह रहे हैं वो पता नहीं कल अब क्या धावा बोलने वाले हैं आठ बजे।
नसीम, नसीम,
जी हम्म
Dunya TV पे।
अगर इस मुल्क के पावरफुल क्वार्टर्स जो हैं इंटरेस्टेड ना होते इस चीज को पुश करने के, तो ये इतना बड़ा इशू ना बनता।
बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए? छोड़ें क्वार्टर्स को, आपके अपने ख्याल में क्या है?
एक मेमो लिखा है एक आदमी ने जो कि हमारी नजर में मुतनाज़े है, जिसके बारे में हम कहते हैं। माइक मलन के ऑफिस में वो जाता है, वो इसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं समझते कि वो किसी को आगे फॉरवर्ड भी करें। उसमें बड़ी काबिल एतराज़ चीजें होंगी, पर आप सेलिग हैरिसन की किताबें देख लें, उनके आप नक्शे देख लें जिन्होंने पाकिस्तान के टुकड़े टुकड़े किए हुए हैं कि बलूचिस्तान यहाँ
लेकिन सेलेग हैरिसन एम्बेसडर नहीं था ना,
नहीं, एम्बेसडर ने जो भी मतलब है कि ऐसी चीजें लिखी जाती हैं।
बहुत लिखी, इससे बहुत बदतर, लेकिन
मैं कह रहा हूं कि एम्बेसडर ने ऐसी चीज की है, मैंने पहले कहा उसकी फुर्ती और तेजी और चालाकी ब्लैकबेरी मैसेजेस के कम्युनिकेशन में नजर आ रही है, उस तक आप रखें ना। आपने ये सारा जो एक ढंडोरा बना रखा है, बना दिया है, ये इतना बड़ा इशू बना दिया है, अपनी तारीख को तो देखें, इस मुल्क में क्या क्या चीजें नहीं हुई, तब आपको क्यों नहीं बुखार चढ़े? यहां पे कौन से कूज नहीं हुए, कौन सी गैर जरूरी जंगें नहीं हुई, आपका मुल्क टूटा, कारगिल का मसला हुआ, कूज हुए तो ये जो हमारे प्रधान है उनको एंडोर्स करते रहे, एंडोर्स क्या री एंडोर्स करते रहे।
प्रधान कौन हुए?
प्रधान आप आप समझ जाए,
सुप्रीम कोर्ट या फौज, किसको करें?
सुप्रीम कोर्ट ने हर कू को एंडोर्स नहीं किया, 99 के कू को एंडोर्स नहीं किया, जफर अली शाह के केस में एक कू को एंडोर्स करके री एंडोर्स नहीं किया।
बिल्कुल किया, बिल्कुल किया।
तो ये हम इतनी सारी कुछ हमें थोड़ा सा पर्सपेक्टिव में दे, देखना चाहिए।
नाजरीन, इस पॉइंट पे एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और शेख साहब से पूछेंगे क्यों हमें बुखार चढ़ गया इस चीज पर, जबकि इससे बहुत बदतर चीजें हुई और we never got to the bottom of it. एक ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं। Welcome back नाजरीन। नाजरीन, इससे पहले हम स्टूडियो में इसको गुफ्तगू को जारी रखें, कराची जाते हैं। Fauzia Wahab साहब बड़ी पेशेंस से हमारी गुफ्तगू सुन रही थी। फौजिया, ये बताएं कि अब बात तो चली गई है सुप्रीम कोर्ट में और अभी तारिक खोसा साहब ने तो इनकार कर दिया, लेकिन कोई और आ जाएंगे जो हेड करेंगे। गवर्नमेंट उस तरह से कोऑपरेट करेगी जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, या गवर्नमेंट वो करेगी जो बाबर अवान साहब वगैरह कह रहे हैं कि इसकी जरूरत नहीं है और पार्लियामेंट के पास हम जाएंगे?
देखिए, गवर्नमेंट वो करेगी जो कानून और आइन उनको बताता है। उनको हर वो काम करना है जो कानून और आइन के दायरे में उनको बताया गया है, वो इससे इधर उधर नहीं जा सकते हैं। लेकिन बेहतर ये होगा अगर हर इदारा इस कौम का, इस मुल्क का अगर अपने अपने हुदूद को समझना शुरू कर दें तो मेरे ख्याल में ये कन्फ्यूजन ना हो। देखिए, जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस बात का ऐलान कर दिया था कि हुसैन हक्कानी साहब जो हैं पार्लियामेंट्री कमेटी के सामने हाजिर होंगे और वो इसकी छानबीन करेगी, और ये वो कमेटी है जिसको पार्लियामेंट ने कायम किया है और जिसमें तमाम पार्टियों के नुमाइंदे वहाँ बैठे हुए हैं, और उनके होते हुए, उस कमेटी के होते हुए एक ख़ुद से एक कमीशन बना देना और बग़ैर जैसे कि तारिक जस्टिस तारिक महमूद साहब ने बताई है ये बात कि बग़ैर फेडरेशन की बात को सुने हुए या बग़ैर हुसैन हक्कानी का पॉइंट ऑफ व्यू लिए हुए आपने एक कमीशन बना दिया, उस बेचारे को ईसीएल पे भी डाल दिया। यहाँ कुछ महसूस होता है कि हम गालिबन अपने अपने दायरों में रहना पसंद नहीं करते हैं, हमें ट्रेसपासिंग करने की आदत होती है।
अच्छा जी जी Fauzia Wahab साहब, आपकी बात आ, समझ आ गई।
मुझे दें, मुझे दें, मुझे
शेख साहब, आप आ, कुछ कहना चाहते हैं?
जी जी मैं मैं फौजिया बहन हाँ,
मैं, मैं इनसे ए, एक बड़ी टेक्निकल बात, जज साहब ये बताएं कि अभी आपने खुद कहा कि फेडरेशन की बात सुने बगैर ये ऑर्डर दिया गया है, तो क्या इस पर अपील कर सकती है फेडरेशन?
जी, ये फेडरेशन के पास ऑप्शन है, लीगल रास्ता है कि ये जाके दो दो किस्म की रेमेडी है।
एक तो जाके वहां पर जो है ना दरख्वास्त दें कि इस ऑर्डर को रिकॉल की जाए, दूसरा इस ऑर्डर के खिलाफ नज़रसानी भी लग सकती है, लेकिन तीसरा एक जो है ना तारिक खोसा साहब को रिग्रेट करने का एक फ़ायदा ये हो गया कि अपॉर्चुनिटी मिल गई है, सुप्रीम कोर्ट को भी मिल गई है, इनको भी मिल गई है, क्योंकि डेफिनेटली अब जो है दोबारा केस फिक्स होगा और फेडरेशन वहां पर जाए।
अच्छा, बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसका मतलब कि रिव्यू होगा इसका ऑर्डर का। अच्छा अपॉर्चुनिटी जी जी शेख साहब,
हाँ नहीं, मतलब एक अपॉर्चुनिटी है, गॉड गिफ्ट मिल गई है तारिक साहब के हटने से।
देखें, मेरी बहन फौजिया कह रही है कि बेचारा जो है, और दूसरी कह रही है कानून जो कहेगा। कानून ने तो कहा खत लिखो, इन्होंने खत लिखा है। कानून ने तो रेंटल पावर से नौ अरब रुपए लिया और कल परसों या महीने में सजा देगा किसी को, फिर ये कहेंगे ज्यादती हुई है। कानून ने तो ओजीडीसी का कहा कि एफ एफ लगाया, तुम क्या कर रहे हो रेलवे। Let me finish, ये कानून के फैसले सुना रहा हूं मैं, अपना फैसला नहीं सुना रहा।
कानून
कानून ने कहा कि अरबों रुपए के स्क्रैप रेलवे में कहें, वो नैब के जा रहे हैं और वो रिजाइन दे के और नए बंदे लगा रहे हैं। रात ही रात को एक नया बंदा लगा देते हैं और सुबह वो बंदा ही नहीं होता, कहता जी मैं तो नया, let me finish now.
चले कह तो रही है ना, आप इस इशू पे बताएं।
और जिसको वो बेचारा कह रही हैं उसको श्रीलंका से किन वजूहात में निकाला गया, क्यों वो रिजाइन दे के गया और वो कौन से घर, अब मैं क्या कहूंगा, जाती बातें हो जाएंगी मेरे लिए फौजिया का।
हाँ ना करें हम,
मैं मैं ये पूछता हूं कि जो उनका ऑफिस है वाशिंगटन डीसी में, एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान, वो इंडियन इन्फ्लुएंस लोगों का, पांडे और दूसरे लोगों की आमाजगाह बना रहा, उन लोगों की जिन पे सख्त ऑब्जर्वेशन थी।
आप देखें ना वो है नहीं यहाँ जो अपनी जो पोजीशन को क्लियर करें।
वो चौदह तारीख को, तेरह तारीख को आएंगे वहां उस एबटाबाद कमीशन में, मैं इन राइटिंग उनसे सवाल करूंगा कि आप उनका क्या रोल था।
हाँ तो बेहतर है। उसे हमने नाज़रीन कोशिश की थी हुसैन हक्कानी साहब को कांटेक्ट करें कि वो हमारे प्रोग्राम में आएँ और अपनी पोजीशन और जो करना चाहते हैं वाज़ेह करें, लेकिन हमारा उनसे कांटेक्ट नहीं हो पाया। अगर हमारा भी कांटेक्ट होगा तो हम we will ask him to give his point of view also. जी आप बताइए जस्ट
तक देखें ना, ये बात अपनी जगह, ये बीबी जो कह रही है ना कानून के मुताबिक, तो मैंने कानून को बता दिया, कानून भी ये कहता है, आइन भी कहता है। मैं तो कहता हूं ये कि ये शायद एक अल्लाह ताला की तरफ से अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्योंकि देखें तारीख किसके लिए, नहीं नहीं ए, अच्छा इसका मैं मुख्तसर जवाब दे दूं, चले मैं बता दूं,
जैसे साहब सिर्फ ये बताएं कहां जाएं इस केस के लिए, बताएं। रावल डैम में चिट्ठी डालें कहां, आप मुझे ये बताएं लीगल के
आपको मतलब
नहीं नहीं मैं
कहां जाएं।
साहब रावलपिंडी में
मैं बत, मैं बता दूं, जितने प्रॉब्लम इस वक्त पाकिस्तान फेस कर रहा है उसका ताल्लुक ये जो है ना गवर्नेंस से या एग्जीक्यूटिव से। मान लीजिए कि कल सुप्रीम कोर्ट में एक एडवर्स रिपोर्ट आ जाती है, मान लीजिएगा, और मान लीजिए आर्टिकल सिक्स भी आता है या सेक्शन 121 की मटीरियल आ जाता है, प्रोसिक्यूट किसने करना है? देखें सुप्रीम कोर्ट ने खुद प्रोसिक्यूट नहीं करना, फिर जाएगा क्रिमिनल कोर्ट में केस। तो क्रिमिनल कोर्ट में अगर यही नाअहल या डिसऑनेस्ट मिसाल के तौर पर अगर एग्जीक्यूटिव बैठी हुई है और अगर इन्होंने प्रोसिक्यूट नहीं करना तो फिर अल्टीमेटली रिजल्ट तो एक्विटल होगा। जैसे कि नैब के जितने केस रीओपन हुए वो सारे के सारे एक्विट हो गए। तो ना नहीं नहीं ये मैं नहीं कह रहा, मैं नहीं कह, नहीं ओहो
इसलिए सुप्रीम कोर्ट को बंद कर देना चाहिए। इसलिए बट देखें ना, अगर सुप्रीम कोर्ट कहती है इसको हथकड़ी लगाओ, हथकड़ी तो हवलदार ने लगानी है।
तो देखो ना, मेरा मैं ये नहीं कह, नहीं नहीं
देखें ना, आप ये कहते हैं कि एक्विटल होता था। जस्टिस साहब आप देखें, कानून का काम है, कानून का काम है सर जी, बड़ी माजरत के साथ कि चोर को चोर कहना। अगर चौकीदार चोर को हथकड़ी नहीं लगाता वो भी उतना ही चोर है और वक्त साबित करेगा। लेकिन आप तो
ये तो ये तो अजीब बात है।
कितने यहाँ पे चोर आए हमारी तारीख में, उनके बारे में तो कुछ नहीं हुआ। अब इसका ये मतलब नहीं है कि वो चोर थे और ये चोर, लेकिन इस मसले में ये जो हम हेस दिखा रहे हैं, इस मसले में जो बहुत सारी चीजें जो हैं इकट्ठी हो गई।
आप लोग ब्रेक में क्या कह रहे थे? तीन फ्रीक्वेंसीज मिल गई हैं, रावलपिंडी की फ्रीक्वेंसी और सुप्रीम कोर्ट की फ्रीक्वेंसी और पीएमएलएन की फ्रीक्वेंसी। मैंने कहा ये बात पब्लिकली भी कह दें।
एम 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 क्या है, एम एम क्या है, मकसद क्या है, चाहते क्या है? भाई देखिए, एक आदमी अपनी जात में नापसंदीदा होगा, लोगों को पसंद नहीं होगा, मुक्तदार हलकों को बड़ी उसके पास होगी, वो अपनी जगह है, उसको अलहदा रखें। लार्जर प्रोसेस को, इदारों को, आइन को अलहदा रखें। हादसे से हुआ, जैसे भी हुआ, वो प्रेसिडेंट ऑफ the Republic बन गया है। जब आप आइन और कानून की बात करते हैं, आपके पास आइन और कानून में तरीके हैं, इसीलिए एक हद मुकर्रर होती है हर गवर्नमेंट की एक जमहूरियत में। नहीं है तो आप उसे चेंज करते हैं, नापसंदीदगी है तो उस तरीके से आप करें। ये जो तीन चार साल से एक मुहिम जारी है, जो उनकी नाअहली और उनके नकम्मापन ने उस ऐसी मुहिम को तकवीयत दी है, एक आर्गुमेंट्स दिए हैं कि ऐसे हैं, रेंटल पावर नहीं है, करप्शन है, फलाना है, वो सारे दलाइल और आर्गुमेंट्स अपनी जगह पर।
को तकवीयत दिया।
ये जो इसको, इस मेमो को एक आदमी जो पाकिस्तान के खिलाफ, फौज के खिलाफ, आईएसआई के खिलाफ, आज वो आपका सबसे बड़ा सुल्तानी गवाह बना हुआ है, उसके मेमो को ऐसा हमने पकड़ा है कि जैसे जो चार साल में पहले हमें बहाना नहीं मिला था, ये हमें एक्सक्यूज मिल गया, वहां पे हम जाएंगे जहां पे हम जाना चाहते थे।
फिर शेख साहब
जी देखें, ये दोनों सुल्तानी गवाह हैं। मैं एजाज को नहीं जानता, इसको जानता हूं। ये देखें, मेरी बात सुने, देखें मेरी बात सुने, मेरी मैं तो नहीं कर रहा, मैं तो असेंबली में नहीं हूं, इनका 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 पार्टी प्रेसिडेंट कर रहा है, ठीक है जी, मैं नहीं कर रहा।
नहीं, बट ये जो कह रहे हैं कि टारगेट हो रहे हैं प्रेसिडेंट जरदारी, उस पर आप क्या कहेंगे? जी नहीं नहीं, वो वो कह रहे हैं, आपका व्यू क्या है इस पे
देखो मैं ये समझता हूं, देखें जहां तक इंसाफ का जस्टिस साहब कह रहे हैं, बुनियादी तौर पर किसी क्राइम का या जिसे ये कहते हैं कि क्रिमिनल केस का खुरा जो है मेन वकूए से निकलता है। जहां वकुआ होता है इसीलिए लड़ाई होती है, पैमाइश करते हैं कि ये फलाने थाने में आता है या फलाने थाने में आता है। ये जो वकुआ हुआ है, हमारे ये लोग वैसे ही रोते रहते हैं कि हमें इसकी समझ नहीं है इस सिस्टम की, और ये और वो और वो मांगते रहते हैं दुनिया की एजेंसियों से, हमें इनको सब कुछ समझ है। समझ ये है जी कि फौज के अंदर बिग क्वेश्चन है, इसमें कोई शक नहीं उनका फेल्यूर था दो मई का वाकया, यानी ये कहना कि उनका ये फेल्यूर नहीं था, I am hundred percent sure के फौज को उसामा बिन लादन लादन का नहीं मालूम था। लेकिन ये भी मेरा ज़हन मानने के लिए तैयार नहीं है कि अमेरिकन जैसी सुपर पावर इस मुल्क में, जैसे ईरान में उसके दो हेलीकॉप्टर तबाह हुए, इस तरह यहां भी उसका हेलीकॉप्टर एक तबाह हुआ या गिरा, हादसे का शिकार हुआ। उन्होंने अपना क्या कहते हैं कंटीजेंसी क्या प्रोग्राम होता है वो, वो उन्होंने अपना ना बनाया हो, मैं मान ही नहीं सकता। एक कॉमन आदमी कभी मान नहीं सकता कि इन हालात में उसको कोई अंदर से सपोर्ट ना हो।
शेख साहब?
और मुझे आखिरी एक फिर आप दे दें।
जी जी जी
सेकेंडली, जितने चोर हैं इनके पास चार साल थे, सबको टिकटकी पे लटकाते। देखो ना, अगर इन्होंने नहीं लटकाया तो इनके अंदर कोई चोरी होगी।
किसकी बात करें?
ये जो कह रहे हैं ना कि ये ये वाक़े हुए, कारगिल हुआ, फलां हुआ फलां हुआ, किसी ने इस हुकूमत का हाथ नहीं रोका। Nobody stop their hand. ये कहना कि ये छोटे छोटे वाकयात देखें, इससे कौमी बारह तेरह अदारे हैं, बारह तेरह अदारे इनके ब्लू।
अयाज साहब की सूरत को ले आए कैमरे पे, इनकी सूरत देखें कितनी बनी हुई है।
अगर आप किसी अखबार का फोटो सेशन, किताबत का सेशन और रिपोर्टिंग और उसकी फिक्सिंग और जो जो ग्राफिक है वो चारों के चारों ही डूब जाएं। देखें ना, इस मुल्क का जो मास्टर प्लान है उसमें बारह अदारे इस मुल्क की इकानमी की रीढ़ की हड्डी हैं। बारह अदारे जो हैं इन्होंने जानबूझकर इनकी नाअहली की वजह से सुप्रीम कोर्ट में गए। देखें, अगर ये सच्चे होते, मैं इसीलिए जस्टिस साहब से सवाल किया मैंने कि इस केस को कहां लेके जाएं जी, ये बता दें।
देखिए ना, बारह इदारे, ये मैं मानता हूं इनकी बात।
नहीं लेकिन शेख साहब नहीं, अयाज आप कुछ कहना चाह रहे थे।
नहीं, मैं सिर्फ कह रहा हूं कि हमारा क्या मकसद क्या है। आप ये देखें, मेमो के जो मेमो है लिखा है, मंसूर एजाज एक अमेरिकन सिटीजन जो कि मोनाको में रहता है, जिसका एक माजी है। हम भी आईएसआई को कई चीज़ों से के हवाले से, फौज को कई चीज़ों के हवाले से तनकीद हम करते हैं कि ये क्या किया, ये क्या किया, अफगानिस्तान क्या किया, ये क्या है।
तनकीद करते हैं, बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
पर उस जैसे आदमी का जिस तरीके से वो डायरेक्ट तनकीद करते थे, वो ये कहते थे कि हो नहीं सकता कि उसामा
नहीं नहीं, खुदा ना खास्ता उनकी तनकीद और हमारी तनकीद में तो कोई कंपैरिजन नहीं है ना।
देखिए वो है,
वो तो कहते थे उड़ाओ इनको, खत्म करो, ये आईएसआई से बड़ा कोई दुश्मन ही नहीं है ना, इंटरनेशनल पीस का दुश्मन,
लेकिन हमारे रावलपिंडी और हमारे जो देर लॉर्डशिप्स हैं, इनको देखें कि आज उस आदमी को, उस आदमी की गवाही और बयान को सेंट्रल एक अहमियत दे के ये ये है, ये बड़ी हैरान कुन बात है।
पिलर बना के। नाजरीन, इस पॉइंट पे हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर हम वापस आएंगे और इसी सवाल को उठाएंगे ब्रेक के बाद। Welcome back नाज़रीन। नाज़रीन, ब्रेक में हमें हुसैन हक्कानी साहब का फ़ोन आया था और उन्होंने दो तीन चीज़ों पे एतराज़ किया और हमारा ख्याल है कि हमारी जिम्मेदारी बनती है कि वो एतराज़ हम पब्लिकली भी आप लोगों को सुना दें। पहले उन्होंने कहा कि मेरे बारे में ये कहा जाता था और शेख साहब आपके हवाले से उन्होंने कहा कि शेख साहब कह रहे थे मैं पाकिस्तान नहीं आऊँगा और मैं पाकिस्तान आ गया हूँ। दूसरा उन्होंने कहा कि श्रीलंका के हवाले से जो कहा गया अठारह साल पहले की बात थी और उसका कोई एविडेंस नहीं है, तो मेरी जो किरदार कुशी है वो नहीं होनी चाहिए, कैरेक्टर असैसिनेशन नहीं होना चाहिए। हमने उनसे कहा कि वो हमारे साथ प्रोग्राम में बात करें, लेकिन उन्होंने कहा मैं नहीं चाहता कि मेरी इस तरह से क्रॉस एग्जामिनेशन हो, लेकिन जो उनका एतराज़ था हमने चाहा कि पहुंचा दें, तो ये हमने पहुंचा दिया। वो कहते हैं शेख रशीद साहब को वो भाइयों की तरह चाहते हैं और उन्होंने बड़े अदब के साथ उनके साथ रहे हैं। उन्होंने शिकायत हमसे की कि उनके हवाले से इस तरह से जो बात की गई प्रोग्राम में। बहरहाल इस पर वापस आते हैं। अयाज, आप कह रहे थे आप कुछ कहना चाहते हैं।
नसीम, कोई हम थोड़ा सा पर्सपेक्टिव में देखें, मेमो में जो चीज़ें लिखी हैं बड़ी बुरी ख़तरनाक, न्यूक्लियर प्रोग्राम ये होना चाहिए, इंक्वायरी कमीशन में आप जो लोग बिठाना चाहते हैं अमेरिका वो करे, वो उसकी तरफ से है, एक्सचेंजेस उसके हुसैन हक्कानी की तरफ है। लेकिन ख़तरनाकी की लिहाज से ये ज़्यादा ख़तरनाक है, ये वो चीज़ ज़्यादा ख़तरनाक थी कि पाँच साल उसामा बिन लादेन पीएमए के साय में मुकीम रहते हैं एबटाबाद में, किसी को यहां पे इल्म नहीं होता। पाकिस्तान को जो हजीमत, जो शर्मसारी, जो एम्बेरसमेंट उस रेड के बाद हुई थी, इस बात के हमने तो उसको बदल दिया कि हाय हमारी सॉवरेंटी वायलेट हो गई है, लेकिन इसका किसी ने जवाब नहीं दिया कि इसके लिए कौन। लेकिन हमने फिर भी कहा यार जाने दो इस चीज को, हो गई कमजोरी होगी, जाने दो। पार्लियामेंट का इजलास हुआ इन कैमरा, वहां तो हमें मुहिब्बे वतनी का एक विर्द सुना दिया गया कि अब ये करना चाहिए, अब वो करना चाहिए। और वही जो विर्द वहां पे सुना रहे थे, जॉन केरी चार दिन बाद आता है, उसके सामने सारे लाइन अप होके वो जो है कि नहीं हम अमेरिका से तल्लुकात नहीं तोड़ना चाहिए। तो इन सारी चीजों के लिए तो कोई कमीशन आर्टिकल सिक्स फलाना फलाना तारिक खोसा को कमीशन बनाने का नहीं कहा गया। ये एक कागज का टुकड़ा जिससे कोई चीज अमलन फिजिकल नहीं हुई, कोई हमारे न्यूक्लियर एसेट्स पे हमला नहीं हुआ।
और न्यूक्लियर एसेट्स वैसे नेशनल कमांड अथॉरिटी प्रेसिडेंट के नहीं प्राइम मिनिस्टर के तहत है। और उस दिन जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने बहुत गैर जिम्मेदाराना बात की, वो अजीब पॉलिटिक्स थी।
और एक एक और एक और चीज, एक और चीज, ये ज्यादा खतरनाक था मेमो या जो मेहरान बेस पे अटैक हुआ और जो हमारे वहां जहाज हो गए वो, और जो हम और जो हम एक तमाशा बने कि हम अपने इंस्टॉलेशंस को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते।
पीसी ओरियन
हमारी फौज छोटी फौज नहीं है, दुनिया की बड़ी फौजों में से है। जब जी जब जीएचक्यू पे अटैक हुआ और अंदर वो घुस आए थे तो हमने फिर भी कहा नहीं, हमारे लोग जो हैं अपनी फौज की मुहिब्बे वतनी की उसकी वो बात करते हैं।
third largest in the world, बेशक।
लेकिन जब वहां से उस तरफ से ऐसी चीजों को टुकड़े कागज के उठा के फिर उसको एक हर चीज को दाव पे लगा देना, हर चीज को खतरे में डाल देना, उसके साए, ये कोई अच्छी बात नहीं है। कोई तारीख से हम सबक सीखें, हम कर
जी देखें
शेख साहब,
क्या रहे हैं।
देखें जो कुछ एजाज मीर साहब ने कहा उनकी एक सोच है, ये मैं उनको पढ़ता भी हूँ और उनकी सोच से भी बाखबर हूँ। वो काबिल एहतराम है।
सोच या हकायक?
हकायक और सोच मेरे में प्रेजेंटेशन भी होती है ना, एक चीज को अपने अंदाज में देखना और एक चीज को मेरे अंदाज में और कौम के अंदाज में देखना, ये कागज का टुकड़ा नहीं है मेमो जी, माजरत के साथ।
जी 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 जी।
अगर हुसैन हक्कानी साहब ने कुछ कहना है, कल मैंने आठ बजे दुनिया के प्रोग्राम में आना है, लाइन नहीं वो खुद आए, या मैं सियासत छोड़ दूं या वो नहीं, क्या इजाजत, उन्होंने चूड़ियां पहन रखी हैं, उन्होंने मेहंदी लगा रखी।
उनको इजाजत नहीं आने की। नहीं नहीं, he can't come out in a program ना, उनको जी फोन पे बात,
नहीं देखें प्रोग्राम क्या है आजकल, मैं, मेरी बहन देखें ना, मैं भी आपके प्रोग्राम पे फोन से कह के जो, जो होता है ना, ये आजकल नई नई चीजें हैं। मेन इशू ये है, फॉर एग्जाम्पल कि हुसैन हक्कानी जो हैं वो बेगुनाह है, जैसे वो समझते हैं कि ये सब कुछ उसे,
इंक्वायरी फेयर होनी चाहिए ना जी।
ठीक है जी, उनको क्यों निकाला गया? आज वजीर आजम साहब ने बड़ा हसास बयान दिया है। उन्होंने कहा कि अगर मेमू में से कोई चीज निकली तो मैं, ये मेरे, मेरी जिम्मेदारी होगी। क्यों जी जस्टिस साहब?
जी बिल्कुल कहा।
ये प्रेसिडेंट की, देखें जरा नसीम मेरी बहन है, आप, आपका मुतालिया बहुत ज्यादा है, मैं अवाम की सोच और बताता हूं कि प्राइम मिनिस्टर ने आज लाइव आके ये कहा है कि अगर इस मेमू में से कोई चीज निकली तो मैं इसको अपने आप लूंगा।
वैसे जिम्मेदारी होनी भी चाहिए अगर वाकई निकली तो।
ठीक है, देखें ना, अभी तो, अभी देखें ना, मैं,
तो बड़ी बात कर दी है, उसका मतलब उनको कोई होगा, कोई कॉन्फिडेंस होगा कि कुछ नहीं है।
ठीक है जी, देखें ना, बस ये तो आपके देखने का अंदाजा है। मैं देखें ना कि गिलास में भरा हुआ है या खाली है ये, ठीक है जी।
डिपेंड्स कौन देख रहा है। ठीक ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं जी।
और ये जो कुछ पैनिक इन्होंने क्रिएट किया है ये किसी ने नहीं किया, इन्होंने खुद किया है। मैं नहायत जिम्मेदारी से ये कहता हूं, अगर पहले दिन गवर्नमेंट ने जिस तरह इस पे इनिशिएटिव लिया है, अगर आप कहते हैं बाबर अवान साहब का जस्टिस साहब फरमा रहे थे, ये सारे वुज़रा टीवी चैनल के मुताबिक, और मुझे यकीन है वो गलत नहीं कह रहे थे, प्रेसिडेंसी से निकले।
इन्होंने किया किस चीज पे इनिशिएटिव, मैं समझ नहीं पाई।
ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले जो
प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात जो कर रहा हूं,
ये जो अभी
एक मीटिंग हुई प्रेसिडेंट हाउस में जी, फैसले के बाद, ठीक है, ठीक है,
अभी पांच जो वुज़रा आए पहले अखबारों में देखे ना, मैं तो वो बात करता हूं जो मैं
नहीं नहीं वो तो ठीक है, हम शुरू की बात कर रहे हैं।
वो ठीक है बात,
देखें, देखें अगर इस तरह लियाकत अली खान से शुरू हो ना, ठीक, अगर पुराने मुर्दे मैंने, ठीक है, ठीक है, उठाते किसने रोका था, किसने रोका था?
देखिए जो अयाज कह रहे हैं, शेख साहब जो अयाज कह रहे हैं वो भी तो लोग उठाते हैं ना सवाल, आप अवामी बात कर रहे हैं वो भी बात कर रहे हैं।
हमने कहा ये गलत हुआ है। देखें ना किसने रोका है इस मुंतखब हुकूमत को। जब
वो कह रहे हैं मेहरान गेट पे हुकूमत ने क्यों नहीं करवा दी इंक्वायरी, वो ये
मैं हुकूमत की बात नहीं कर रहा, मैं पार्लियामेंट की इस वक्त कर रहा हूं।
हाँ। नसीम,
जब वो कहता है एक चीफ, एक डीजी आईएसआई के मैं इस्तीफा देता हूं, किसी ने उठ के कहा कि दे दे। देखें ना, आप इतनी सारी बातें जब करते हैं, इन कैमरा तो जो आता है वहां कहते हैं जी ये इन कैमरा है, एक मिनट भी नहीं होती और ये टेक्स्ट चल रहा होता है, एक मिनट भी नहीं होती ये टेक्स्ट चल रहा होता है।
ठीक, उन्होंने ऑफर तो किया था बिल्कुल।
The thing is कि ये मसला जो है ये सिर्फ हक्कानी साहब या किसी और के दरमियान नहीं है, जिसको मेरे भाई Ayaz Ameer साहब एक कागज का टुकड़ा कह रहे हैं। It's very very sensitive and deep rooted, इसमें कोई और लोग भी होंगे।
लेकिन all the more good reason, all the more good reason जो काम करना इस तरीके से ji.
Let me finish last sentence, let me finish. एक देसी आदमी की बात जो है वो ये आप जो कागज का टुकड़ा Ayaz Ameer साहब कह रहे हैं, इसमें ब्यूरोक्रेट्स हैं, इसमें कुछ और लोग हैं।
मैं तो अब क्योंकि इन्होंने चार पांच दफा कह दिया, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि ये ये का, ये कागज का टुकड़ा है।
ये चकवाल से है वैसे, ये कोई गोरे नहीं।
मैं तो कह रहा हूं जो चीजें जो
Naseem, can I say something?
जी जी सॉरी,
जो, जो चीजें जो चीजें हुई हैं, उसामा बिन लादेन का पांच साल वहां पे रहना एक हकीकत है, वो कोई कागज
जी जी। फौजिया आप आए।
मेरा इस पे भी इतराज है,
नहीं है।
जी फौजिया
मेरा इस पे भी अयाज मीर साहब से इतराज है।
मेरी बात ना कर, मेरी बात
नाराज हो रही है मुझसे, वो तो बड़ी
चलें अगले किसी प्रोग्राम पे उनको राजी कर लेंगे। अयाज मीर साहब से मेरी बहन फौजिया आज रहने दें।
हाँ जी,
आ, देखें अगर ये कह रहे हैं अयाज मीर साहब ये कह रहे हैं पांच साल से वहां है, जबकि ये इतलात हैं कि वो इतने अरसे से वहां नहीं थे। ये बुरा हुआ, पाकिस्तानी एजेंसीज को उनका नोटिस लेना चाहिए था।
नहीं, वो अयाज कह रहे हैं ना कि
देखें अयाज ये कह रहा है कि वो पांच साल से वहां पे थे।
नहीं, वो कुछ और कह रहे हैं, वो कुछ और कह, ये कुछ और कह सुने।
मैं वो बात नहीं, इस इश्यू और देखिए शेख साहब बात ये है, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि इतनी इतनी चीजों को हमने, वो अंग्रेजी में कहते हैं we have taken them in our stride,
शेख साहब
stride.
हमने इतनी कुछ चीजें की हैं। मेहरान गेट हुआ, बड़ा वो ट्रेजिक था, ये था वहां पे वो सब कुछ, लेकिन हमने कहा ठीक है आगे चलें, आगे चलें।
अच्छा, बट इनका जवाब वो है, इनका जवाब ये है, इनका जवाब ये है कि गवर्नमेंट आगे कुछ किया क्यों नहीं, सिविलियन गवर्नमेंट।
देखें जीएचक्यू पे हमला हुआ, ठीक है। देखें मुझे ये बताएं जीएचक्यू पे हमला हुआ, देखें ना मस्जिद खाना काबा में भी हमला हुआ, मस्जिद खाना काबा में भी लोगों ने मीनार पे चढ़ गए, शहीद हुए, सारे लोगों को मारा गया वहां, फौजी जवान शहीद हुए।
फौजिया जी नहीं।
देखें ये अब लैक ऑफ सिक्योरिटी, मैं ये नहीं कहता कि जीएचक्यू का मुहासबा ठीक नहीं,
बोलने का मौका ही नहीं, बोल रहे हैं।
नहीं सर, अब जी फौजिया जी जी ना ना कमाल है, नहीं नहीं बोले बोले, नहीं नहीं ज्यादती ना करें,
मुहाफ़, देखें अब मुझे आप, आ, उनकी बात सुन लेती हैं फिर मेरी नहीं नसीम साहब फिर नहीं नहीं बस ठीक है सुन लें।
वैसे जहां शेख साहब हो किसी और के बोलने की गुंजाइश भी नहीं रहती।
बोले बोले, नहीं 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 शेख साहब बोले।
शेख साहब जितना आज बोले हैं, मैं कुछ कह सकती हूँ,
देखें इस, इस दुनिया में मैं खाना का, मैं यहाँ राजा बाजार में था, खाना काबा के हमले में मैं पकड़ा गया। देखें मैं स्टूडेंट वर्कर था, मुझे पकड़ के ले गए, हालांकि वहां अमेरिकन मैरीन को नीचे से किसी ने गोली मारी और वो मर गया और पकड़ा मैं गया।
हम्म
अब देखें जीएचक्यू पे हमला हुआ, मैं अयाज मीर साहब से, ये खुद फौजी साहब हैं, ये बेहतर समझते हैं टेक्निकल बातों को। ये हमला हुआ बिल्कुल ठीक है, सब लोग मारे गए, सब लोग उनकी अंजाम, लेकिन इस वक्त तक let me से अयाज मीर साहब के लिए अर्ज करना चाहता हूं, कितने हजार लोग, मैं बड़ा हसास जुमला कहने लगा हूं जान और माल की हिफाजत चाहते हुए, कितने हसास लोग, कितने सैकड़ों हजारों, सैकड़े लगा लें, हजार नहीं, फौज इनके आगे रो रही है कि ये लें हमारे से,
हजार क्या लें,
ये मुलजम लें हमारे से, खुदा और रसूल के वास्ते ये लें हमारे से, हम इतने हाइड आउट्स में नहीं रख सकते, हम इनको नहीं रख सकते, स्वात के लोग उनके पास हैं, शुमाली वजीरिस्तान के लोग उन
जी, सवात के हवाले से, सवात के हवाले से।
और उनका ट्रायल नहीं होता क्योंकि एविडेंस का लॉ प्रॉब्लम है।
ट्रायल नहीं होता किसी। लेट एक और जुमला कहना चाहता हूं, बयालीस चौतालीस केस जस्टिस साहब की, चौतालीस केस हाईएस्ट प्रोफाइल के ट्रायल हुए हैं, हाईएस्ट प्रोफाइल के, जिसमें से बयालीस का फैसला वो बरी हो गए।
देख
अच्छा, आखिरी सेंटेंस में फौजिया मुझसे बहुत नाराज होंगी, उनको तो
सर, मैं कह रहा हूं हमारी तारीख ऐसे अलमियों से भरी हुई है, ये काबिल रश्क बात नहीं है। ये जो बार बार मेरा नाम लेके शेख साहब कह रहे हैं कागज का टुकड़ा, ये कोई ये कोई नहीं सर, मैं जो सर नहीं, मेरी एक बा, बा, बात
ये इन्होंने कहा है, आप देखें रिकॉर्डिंग।
नहीं नहीं वो बात खत्म कर।
ना टोके, मैं कभी आपकी बात नहीं टोकता, वो सिर्फ है, हाँ, सिर्फ मैं से गुजारिश
अच्छा ठीक है, मैं चुप हूं।
मैं कुछ कह सकती हूँ।
कर रहा हूं कि वो कोई कोई अच्छी चीज नहीं है। वो जो मेमो है, जो ब्लैकबेरी एक्सचेंजेस हक्कानी के, और वो कोई अच्छी चीज नहीं है।
जी जी
वो आप टेक्स्ट पढ़ लें, मैंने आपके प्रोग्राम में कहा था कि उनकी इन्वॉल्वमेंट उससे लगती है, लेकिन हमने कितनी चीजें सरफे नजर की हैं।
अच्छा अच्छा फौज जी जी Fauzia please, I am so sorry, अब बोल दीजिएगा दो तीन फिक्रे।
मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ, एक तो बहुत बहुत शुक्रिया जस्टिस तारिक महमूद साहब का, आपका और Ayaz Ameer साहब का, जिन्होंने इंतहाई फेयर और ऑब्जेक्टिव बात की है।
फौज
मुझे उम्मीद है कि पूरी कौम इनकी
प्लीज आपकी तारीफ जो है ना हमें
हमको
महंगी
बात को सुनेंगे।
वो नहीं है वो हमें तारीफ आप,
हमको मरवा देगी, हमको मरवाएगी।
ये महंगी पड़ेगी,
लेकिन मैं यहाँ एक
आप अपनी अपनी बात करें, तारीफ रहे।
ये महंगी पड़ेगी इनको।
लेकिन मैं यहाँ एक बात कहना
सुन,
ये चार और एक
चाहती हूँ,
उन्हें सुनने दें।
का मुकाबला था, फोर
मैं यहाँ एक बात
नहीं
वर्सेस वन।
कहना चाहती हूँ।
नहीं, सुने सुने, वो बोलिए।
आज तो शेख साहब बिल्कुल रावलपिंडी के नुमाइंदे लग रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। मैं यहाँ एक बात कहना चाहती हूँ, ऐसे वक्त पे जब हमारे ऊपर मोहमंद पर हमला हुआ है, नॉर्दर्न एरियाज पे हमला हुआ है, हमें तवज्जो देनी चाहिए इन हालात पे, ना कि ये कि आप हम पर इल्ज़ाम तराशी करें, किसी और पर इल्ज़ाम तराशी करें, एक मजाक बना दें अपने कौम के साथ भी और दुनिया भर में जो देखने वाले लोग हैं उनके साथ।
अगर मैं जवाब दूंगा मेरी बहन नाराज हो जाएगी।
मेरी गुजारिश ये है कि इस वक्त हमारी सारी तवज्जो इस बात पे होनी चाहिए कि जो इस वक्त दुश्मन हमारी कौम की सिक्योरिटी पर आंखें लगाए हुआ है और जो हमारे लिए मुश्किल पैदा करना चाहता है, हमें इस वक्त मुत्तहिद होना चाहिए।
अच्छा, बहुत शुक्रिया फौजिया साहब हमसे बात करने का, प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने का आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसी पर आज का प्रोग्राम खत्म करते हैं। जो आपने यहाँ डिबेट सुनी है, जो यहाँ मुख्तलिफ आरा है नाज़रीन, ये जो सवाल है ये आने वाले दिनों में बहरहाल उठते रहेंगे और हम ये देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट की इंक्वायरी किस तरफ जाती है, पार्लियामेंट्री कमेटी की इंक्वायरी किस तरफ जाती है। लेकिन ये इशू एक अहम इशू है and this is not going to go away. इस पर इंक्वायरी यकीनन होगी। We will keep watching और कीप यू इन्फॉर्म्ड। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।